अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, welcome to back my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। ड्रामा सीरियल Baylagaam जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग ड्रामा बन चुका है। आने वाले एपिसोड में आप लोग देखने जा रहे हैं कि अनवर आता है रमशा के पास और कहता है कि कासिम साहब तुम्हारी हर बात मानते हैं, अगर तुम बात करो और वो बिजनेस में मेरे साथ को थोड़ी मदद कर दें और उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन मेरा भला हो जाएगा और मैं बहुत जल्द उनके सारे पैसे लौटा दूंगा। जिस पर रमशा कहती है कि ओह, मुझे आप समझ आइए कि आप लोग मुझे इस घर में क्यों लेकर आए हैं। रमशा कहती है कि आप एक बात सुन लो कि वो मेरे कुछ भी नहीं लगते, मुंह बोला रिश्ता था और अब मैं उन्हें बोलूं और मुझे पैसे दे दें तो क्या वो मुझे दे देंगे? नहीं। जिस पर अनवर कहता है कि नहीं, मुझे अच्छी तरह पता है कि कासिम साहब तुम्हारी हर बात मानता है, अगर तुम कहोगी पैसों का तो ज़रूर देंगे। रमशा साफ इनकार कर देती है, कहती है कि नहीं चचा, मैं अब नहीं जाऊंगी कासिम मामू के पास पैसे लेने। जिस पर अनवर कहता है अगर तुम इस घर का भला चाहती हो तो तुम्हें वहां जाना होगा, तुम्हें बात करनी होगी, तुम तो जानती हो ना इस घर के हालात थोड़े ख़राब हैं, ठीक नहीं हैं, आप बात करो तो हमारे घर के हालात ठीक हो जाएंगे। जिस पर रमशा कहती है कि नहीं, मैं बिल्कुल नहीं जाऊंगी, आप लोग बहुत लालची हो, आप लोग जो चाहते हैं वो कभी नहीं होगा, मैं कभी भी पैसे नहीं लेकर आऊंगी, ना ही मैं मांगूंगी। जिस पर अनवर साहब बहुत ही गुस्से में कहता है कि बहुत बुरा, अगर तुम नहीं मानो तो तुम्हें पैसे लेकर आने होंगे, मैं तुम्हें आखिरी दफा बता रहा हूँ। दूसरी तरफ आप लोग ये भी देखने जा रहे हैं अफनान आता है अपने बाबा के पास और कहता है कि आप क्यों नहीं मानते बाबा, रमशा को इस घर में वापस लाना बहुत ही ज़रूरी है, वो बहुत घटिया इंसान है और रमशा की ज़िंदगी पहले ही बर्बाद हो चुकी है, मैं नहीं चाहता कि मज़ीद उसकी ज़िंदगी बर्बाद हो और अब मैं खुद को कसूरवार समझता हूँ और आपको अब जो भी होगा रमशा के साथ हमारी वजह से होगा, अब मैं नहीं चाहता कि कोई भी ऐसी वैसी बात हो। जिस पर कासिम साहब कहता है कि अफनान क्या हुआ, मुझे लगता है कि तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है, रमशा अपने घर में बहुत ज़्यादा खुश है। अफनान कहता है कि नहीं, वो वहाँ खुश है नहीं है और आप उसे मिलने क्यों नहीं चले जाते और जाके देख लें। जिस पर कासिम साहब कहता है कि नहीं, मैं वहाँ नहीं जाऊंगा। अफनान कहता है क्यों नहीं जाएंगे, क्योंकि जो कुछ भी रमशा के साथ हो रहा है उसके कसूरवार हम हैं।
रमशा तो शानी से शादी नहीं करना चाहती थी, लेकिन हम लोगों ने उसको मजबूर किया, घर से निकालने के लिए उसकी शानी से शादी करवा दी। हमें ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए था। कासिम साहब सुन के कहता है कि नहीं बेटा, हमने कुछ भी गलत नहीं किया, रमशा वहाँ खुश है और मैं नहीं चाहता कि तुम रमशा की फ़िक्र करो, तुम उसकी फ़िक्र करना छोड़ दो। अफनान कहता है कि आप मेरी बात क्यों नहीं मान रहे, आपको मेरी बात मानना ही होगी। ये बात सुनकर कासिम साहब कहता है कि ठीक है, मैं रमशा के यहाँ चला जाता हूँ, लेकिन मैं आपको ये बता दूँ कि तुम अब रमशा से किसी किस्म का कोई भी राब्ता नहीं करोगे। ये सब कुछ देखेंगे आप नेक्स्ट एपिसोड में। मज़ीद नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ में लगे बेल आइकन प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुँचता रहे। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।